नमस्कार, knitting and crochet tutorial में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको ये santa hat बनाने का तरीका स्टेप बाय स्टेप बताने जा रही हूँ।
यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
ये चार साल से पाँच साल तक के बच्चे के लिए मैंने बनाया है। इसमें नब्बे फंदा मैंने डाला है। आप उससे छोटे बच्चे के लिए यदि बना रहे हो तो अस्सी फंदा डाल लीजिए। प्रोसेस वही रहेगा, बनाने का technique वही रहेगा जैसे मैंने इसमें बताया है। एक से दो साल के बच्चे के लिए यदि बनाना है तो साठ से सत्तर फंदा आप ले लीजिए। तो चलिए अब शुरू करते हैं ये santa hat कैसे बनाया जाए। इसको बनाने के लिए दो कलर का ऊन, दस नंबर की सिलाई और एक सुई की आवश्यकता होगी। ये चार से पाँच साल के बच्चे के लिए हैट है। इसमें मैंने नाइन्टी फंदा डाला है। इसे बनाने के लिए इसमें ये पाँच सेंटीमीटर हम बॉर्डर बनाएंगे। इसमें दो सीधा और दो उल्टा करके बॉर्डर बनाएंगे, या आप दोनों तरफ से सीधा भी बुन सकते हैं। मैं यहाँ इसमें इस तरह के ऊन का इस्तेमाल कर रही हूँ। इससे हम दोनों तरफ से सीधा ही बुनेंगे। ये पाँच सेंटीमीटर तक दोनों तरफ से सीधा बुनेंगे। ये देखिए, ये बॉर्डर जो है अब पूरा हो गया है। अब इसके ऊपर ये रेड कलर का ऊन है, इससे हम ये पूरी सिलाई सीधा बुन जाएंगे। उल्टे तरफ से पूरी सिलाई उल्टा बुन जाएंगे।
इस तरह एक सिलाई सीधा और दूसरा उल्टा। ये देखिए, ये लगभग पाँच सेंटीमीटर यानी बीस सिलाई ये सीधा उल्टा, एक तरफ से सीधा और दूसरी तरफ से उल्टा बुनने के बाद इस तरह से ये दो फंदा एक साथ एक बार में घटाएंगे और पूरी सिलाई बुन लेंगे। लास्ट में जब दो फंदा बट बच जाएगा तो फिर यहाँ पर भी कैसे घटाया जाता है ये हम आपको बता देंगे। उल्टी सिलाई पूरी उल्टी ही बुनेंगे, फिर सामने से सीधी सिलाई में फिर इसी तरह घटाएंगे। जैसे एक फंदा भी इधर घटाए हैं उसी तरह फिर सीधी सिलाई में, हर सीधी सिलाई में हम दोनों तरफ से एक एक फंदा घटाएंगे। देखिए इस सिलाई के लास्ट में इस तरह से ये दो फंदा है, दोनों को इस तरह से एक सीधा फंदा बुनेंगे। उल्टी सिलाई पूरी उल्टा ही बुनेंगे। इसी तरह हर सिलाई में दो दो फंदा घटाते चले जाएंगे, दोनों तरफ से दो दो फंदा घटेगा। फिर ये देखिए नेक्स्ट रो में इसी तरह इन दोनों फंदा को इस तरह से एक साथ सीधा बुनेंगे, फिर पूरी सिलाई सीधा बुन जाएंगे। लास्ट में फिर दो फंदा हम घटाएंगे। इसी तरह दोनों तरफ से एक एक फंदा हर हर सीधी सिलाई में घटाएंगे। इन सभी फंदों को एक एक कर घटाते चले जाएंगे। ये देखिए दोनों तरफ से एक एक फंदा घटाते घटाते अब ये यहाँ पे ये बारह फंदा बचा है, उसको भी उसी तरह एक एक फंदा करके घटाते हुए जाएंगे हम।
अब इन दोनों फंदों को इस तरह से एक साथ इस धागा को थोड़ा लंबा रखेंगे। ये देखिए, ये कैप, ये हैट जो है तैयार हो गया है। अब इसकी सिलाई हम कर देंगे। ये रेड पार्ट को रेड धागे से और ये White वाले ये फर का ये हिस्सा जो है इसे इस White धागे से इसकी सिलाई करेंगे। ये देखिए, इस तरह से इसे सिलेंगे।
ये देखिए पूरा रेड पार्ट जो है, इसे रेड धागे से सिलने के बाद ये फर वाला भाग इसे White धागे से सिलेंगे। एक्स्ट्रा धागा या तो काट देंगे या इसमें इस तरह से पकड़ के सिल देंगे। ये देखिए इस तरह से ये टोपी बन करके तैयार है।
उम्मीद है यह हैट आप लोगों को पसंद आएगा। धन्यवाद।